हेलो गाइस, आज की इस वीडियो में हम the boy with miracle ring का Episode 40 एक्सप्लेन करने वाले हैं। तो गाइस, पिछले एपिसोड में हमने देखा था कि उल्फ दो लड़कियों को बुलाता है और वो दो लड़कियां उल्फ को आकर बोलती है आपको हमसे कोई काम है। इसके बाद हम उन दो लड़कियों को देख पाते हैं जिनके शरीर से वो लाइट और शाइन निकल रहा होता है और ये देखकर लीनियांग अपने मन में बोलता है ये दोनों लड़कियां तो बहुत ही ज्यादा चमक रही है। इसके बाद उल्फ लीनियांग को बोलता है तुम शौक हो गए ना, ये दोनों लड़कियां हमेशा के लिए मेरे साथ थे, लेकिन तुम मेरे भाई हो और ये अब तुम्हारे हैं। लीनियांग बोलता है हाँ मुझे ये दोनों लड़कियां पसंद है। और लीनियांग उल्फ को ये भी बोलता है इन दोनों लड़कियों के लिए तुमको कितना पैसा खर्च करना पड़ा, मैं वो पैसा चुका देता हूँ। उल्फ लीनियांग को बोलता है तुमने मेरी जान बचाया है और तुम मेरे भाई भी हो और इसके लिए तुमको कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है। लीनियांग हंसता है और बोलता है हम तो एक दूसरे के बहुत ही अच्छे दोस्त भी है। इसके बाद उल्फ उन दोनों लड़कियों को बोलता है तुम दोनों आज से लीनियांग के हो। इसके बाद वो दोनों लड़कियां बोलती है मेरा नाम हुई है और एक लड़की बोलती है मेरा नाम लैन है। और वो दोनों लड़कियां लीनियांग को बोलती है आपको कोई जरूरत है मास्टर। लीनियांग बोलता है तुम दोनों मेरे घर पर इंतजार कर सकते हो। वुल्फ लीनियांग को बोलता है तुम इन दोनों को घर क्यों लेकर जाना चाहते हो, तुम तो यहाँ पर रहकर भी मजा कर सकते हो। इसके बाद लीनियांग हंसता है और बोलता है मेरे कुछ सीक्रेट टेक्निक्स है जो कि मैं तुमको नहीं बता सकता। और लीनियांग वुल्फ को thank you बोलता है और बोलता है तुम्हें और भी कोई जरूरत चाहिए तो मुझे एक बार कॉल कर लेना। वुल्फ बोलता है मुझे नहीं लगता मुझे और कोई मदद की जरूरत है। और वुल्फ लीनियांग को ये भी बोलता है मैं तुम्हारे स्किल को ट्राई करना चाहता हूँ। वुल्फ बोलता है मेरे साथ प्रैक्टिस करो, देखते हैं तुम कितने अच्छे हो और जितना समय तुम मुझे मार पाओगे उतना ही मैं तुमको और भी चीजें दूंगा, घर, पैसा, दौलत, सब कुछ। लीनियांग बोलता है ये सभी बहुत ही ज्यादा महंगे हैं, मैं नहीं ले सकता। इसके बाद वुल्फ बहुत ही तेजी से लीनियांग के ऊपर एक घुसा मारने जाता है, लेकिन लीनियांग भी बहुत ही तेजी से उस घुसे को डॉच कर लेता है। ये देखकर वुल्फ बोलता है अच्छा बच्चू। इसके बाद वुल्फ लीनियांग को एक लात मारने जाता है और बोलता है इसको अब डॉच कर कर दिखाओ, लेकिन लीनियांग अपने सर को हटाकर उसे भी डॉच कर लेता है। इसके बाद वुल्फ लीनियांग के ऊपर फिर से अटैक करता है, लेकिन लीनियांग अपने हाथ को एक साथ करके उस अटैक को भी ब्लॉक कर देता है। इसके बाद वुल्फ थक कर बैठ जाता है और लीनियांग को बोलता है मैंने बहुत सालों से प्रैक्टिस किया है और मेरा एक किक 500 केजी का बराबर है, तो तुमको एक किक कैसा लगा। लीनियांग हंसता है और बोलता है इसको रोकना तो बहुत ही ज्यादा आसान था। इसके बाद लीनियांग और भी ज्यादा हंसता है और वुल्फ को बोलता है एक किक बहुत ही ज्यादा पावरफुल भी था और तुम तो बहुत ज्यादा सीरियस भी हो गए थे। और ये सुनने के बाद वुल्फ भी हंसता है और बोलता है मैं तो भूल ही गया था, कल तुम फिर से मेरे पास आना, मैं एक घर को बेच दूंगा। लीनियांग बोलता है नहीं नहीं, हुई और लैन मेरे लिए बहुत है, मुझे और एक घर की जरूरत नहीं है। इसके बाद वुल्फ लीनियांग को बोलता है तुम हुई और लैन को कब घर लेकर जाओगे। लीनियांग हंसता है और बोलता है अभी के लिए तुम इनको अपने पास ही रखो, मैं बाद में आकर ले जाऊंगा। और लीनियांग अपने मन में बोलता है इनको अगर मैं घर लेकर गया तो मुझे बहुत ही ज्यादा मार पड़ेगा। इसके बाद लीनियांग उस होटल से बाहर आता है और बोलता है मेरे पास अभी 1.2 मिलियन पैसे हैं, मुझे और पार्ट टाइम जॉब की करने की ज़रूरत नहीं है, मैं बाद में पार्ट टाइम जॉब को छोड़ दूंगा और कुछ और करूंगा। और तभी लिनियांग का फ़ोन रिंग होता है। लिनियांग बोलता है हेलो कौन? फ़ोन के अंदर जो बंदा होता है वो बोलता है कि मैंने तुमसे कल एक हज़ार रुपये उधार लिया था और मुझे मेरा दोस्त मिल गया है। और ये बंदा लिनियांग को ये भी बोलता है कि कल पोजी बिल्डिंग में आ जाना, मैं तुमको thank you करना चाहता हूँ। लिनियांग हंसता है और बोलता है नहीं नहीं ये तो कुछ भी नहीं है, तुम उस पैसे को रख सकते हो। लूलियांग बोलता है कि नहीं तुमको आना ही पड़ेगा। और ठीक यही पर ही एपिसोड 40 खत्म हो जाता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट एपिसोड में जल्दी लाने की कोशिश करूंगा। वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना, चैनल को SUBSCRIBE करके साइड में रखा बेल आइकन ऑल पे सेट कर लेना। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।